अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी लोग मुझे मैसेजेस कर रहे थे कि ज़ोहेब भाई हमारी VRC coin की स्टेकिंग हमारे Trust Wallet में लगी हुई है, लेकिन हम चाह रहे हैं कि हम VRC network की जो अपनी एप्लीकेशन है उसमें स्टेकिंग को शिफ्ट करें। तो ऐसी कोई पॉसिबिलिटी है कि हम अपनी स्टेकिंग वहाँ पर शिफ्ट कर लें या हमें न्यू अकाउंट तो नहीं बनाना होगा? तो उन सब के लिए मैंने सोचा कि यार एक वीडियो ही बना लेता हूँ ताकि उसमें सबको पता चल जाएगा। जिसको पता है वो तो ठीक है, जिसको नहीं पता उसको भी वीडियोस देख के जो है वो पता चल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, आपने कोई नया अकाउंट नहीं बनाना और कोई नई स्टेकिंग आपने नहीं लगानी। आपकी जो स्टेकिंग लगी हुई है आपके Trust Wallet या Metamask में, वही आपकी स्टेकिंग यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगी। बस शिफ्ट करने के लिए आपको सीक्रेट फ्रासेस चाहिए होंगे, वो जो बारह लफ्ज़ आपने अकाउंट बनाते वक्त याद किए होंगे या कहीं पे लिख के रखे होंगे वो चाहिए होंगे आपको। और उसके बाद आपको चाहिए होगी VRC की अपनी एप्लीकेशन। जो भी आप वॉलेट यूज़ कर रहे हैं उसके आपको बारह लफ्ज़ ये वाले चाहिए होंगे। तो जब आपने अकाउंट बनाया होगा ये बारह लफ्ज़ आए होंगे आपके सामने, ये वाले बारह लफ्ज़ आपको चाहिए होंगे। जब आपके पास ये आ जाएंगे तो उसके बाद आपने VRC application को डाउनलोड करना है। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपने सीधा चले जाना है अपने गूगल प्ले स्टोर में और यहाँ पर लिखना है VRC network. अब मैंने जैसे ही VRC network लिखा, यहाँ पर देखें एप्लीकेशन आ चुकी है, दस हज़ार प्लस डाउनलोड्स हैं इसके, फोर पॉइंट नाइन रेटिंग है। ये एप्लीकेशन जो है ना ये बहुत ज़बरदस्त है, इसका इंटरफेस बड़ा कमाल का है और उसके बाद बहुत फास्ट है। तो अगर आप अपने Trust Wallet या Metamask से अपनी स्टेकिंग को शिफ्ट यहाँ पर करेंगे तो बहुत अच्छा डिसीजन होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको ऑप्शंस आपको मिल जाती हैं। VRC network जैसे आपके पास डाउनलोड हो जाएगा, आपने VRC network को ओपन करना है और जैसे ही ओपन करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन आएंगी, एक है इंपोर्ट वॉलेट और दूसरा है क्रिएट वॉलेट। तो आपने क्रिएट वॉलेट के ऊपर क्लिक नहीं करना, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी लोग जो है ना वो गलती करते हैं, वो क्रिएट वॉलेट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो जब वो क्रिएट वॉलेट के ऊपर क्लिक करते हैं उनका अकाउंट नया बन जाता है और उनकी स्टेकिंग सामने शो होती नहीं है, क्योंकि आपने तो अकाउंट नया बना लिया। तो आपने इंपोर्ट वॉलेट करना है, क्योंकि आपकी स्टेकिंग VRC network की ऑलरेडी लगी हुई है, आपने उसी को यहाँ पे शिफ्ट करना है। उसके लिए आपने इंपोर्ट वॉलेट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने I agree के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने स्क्रॉल डाउन कर देना है, I agree, और फिर आपने I agree. अब यहाँ पर आने के बाद आपके पास दो ऑप्शन है इंपोर्ट वॉलेट करने के लिए, एक है सीक्रेट फ्रासेस और दूसरा है प्राइवेट की। तो प्राइवेट की तो आपके पास नहीं होगी, लेकिन सीक्रेट फ्रासेस सबके पास होते हैं। अब सीक्रेट फ्रासेस वो होते हैं जो बारह लफ्ज़ मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा दिए थे, वो बारह लफ्ज़ आपने यहाँ पर लिखने हैं और, और लिखने आपने ऐसे हैं कि कोई लफ्ज़ बड़ा नहीं होना चाहिए, सारे छोटे लफ्ज़ होने चाहिए। और उसके बाद जब आप एक लफ्ज़ लिख लेंगे तो एक के बाद जो दूसरा लफ्ज़ लिखेंगे ना, उन दोनों के दरमियान स्पेस होना चाहिए, यानी कि हर वर्ड के बाद आपने स्पेस डालना है। उसके बाद आपने आठ हिंसों का पासवर्ड लगाना है और आपने फिर कर देना है इंपोर्ट। तो मैं ये सारी चीज़ें लिख के इंपोर्ट करता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आपने डन के ऊपर क्लिक कर देना है और देन आपने नो थैंक्स के ऊपर क्लिक करना है और आपका अकाउंट जो है वो ओपन हो चुका है। तो जब आपका अकाउंट ओपन होगा, यहाँ पर ये देखें ये होम आ गया और यहाँ पर टोटल मेंबर्स की बात करें तो तकरीबन चालीस हज़ार मेंबर होने वाला है VRC coin का। उसके बाद रजिस्टर के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, ये आपका रेफरल आईडी और आपका रेफरल कोड यहाँ से आप कॉपी करके किसी को भी भेज सकते हैं जिसको आप ज्वाइन करवाना चाहते हैं। उसके बाद स्टेक में जैसे ही हम आएँ तो यहाँ पर देखें जो मेरी स्टेकिंग लगी हुई है ना, वो आपके सामने टोटल स्टेक भी शो हो रहा है, टोटल विड्रॉल भी शो हो रहा है, टोटल पार्टिसिपेंट भी शो हो रहे हैं। उसके बाद विड्रा के ऊपर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ ना, तो यहाँ पर देखें कि ये मेरा एक VRC जो है वो बन चुका है। इसको मैं विड्रा करवा सकता हूँ। उस विड्रा करवाने से पहले मैं आपको लेवल और वॉलेट का समझा देता हूँ, फिर उसके बाद हम विड्रा करवाएंगे। तो जैसे ही मैं लेवल्स में आता हूँ, यहाँ पर पंद्रह लेवल तक आपको इनकम मिलती है और ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। मैं कहता हूँ सबको कि यही ज्वाइन करो यार, दो नंबर और Fake ऐप में पैसे लगाने से बेहतर है कि आप VRC को ज्वाइन करो। उसके बाद वॉलेट में मैं जैसे ही आता हूँ ना, यहाँ पर देखिए कि मेरे वॉलेट में तीन VRC पड़े हुए हैं जो कि तकरीबन फोर पॉइंट नाइन डॉलर के बनते हैं, पाँच डॉलर के। अब मैं सबसे पहले जो मेरा स्टेक VRC हुआ हुआ है ना, इसको मैं विड्रा करवाऊंगा और ये वहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। अभी आपने याद कर लेना है कि यहाँ पर कितने VRC हैं। यहाँ पर तीन VRC मेरे पास आ चुके हैं जो फोर पॉइंट नाइन डॉलर्स के बनते हैं। अब मैंने विड्रा लेना है। विड्रा के लिए मैंने विड्रा के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर विड्रा VRC, देन उसके बाद आपने कंफर्म करना है। जी दोस्तों, तो देखिए मेरा विड्रा हो चुका है। यहाँ पर मेरे पास ज़ीरो ज़ीरो VRC शो हो रहे हैं। उसके बाद मैं वॉलेट में जाता हूँ और वॉलेट में आने के बाद यहाँ पर देखिए मेरे पास चार VRC हो गए हैं। पहले तीन VRC थे, अब चार VRC हो गए हैं, जिसकी कीमत बनती है सिक्स पॉइंट फाइव डॉलर। और जब आपका विड्रा हो जाएगा तो आपने सिंपल स्टेक के ऊपर जाना है और यहाँ पर मैंने अमाउंट लिख देनी है। तो आपने जो है ना वो पूरी अमाउंट नहीं लिखनी जब आपने स्टेक करना है या विड्रा करवाना है, क्योंकि आपको पता है कि गैस फीस इसकी VRC में ही लगती है, तो कुछ ना कुछ VRC आपने छोड़ने हैं ताकि गैस फीस कवर हो जाए। तो आपने यहाँ पर चार VRC लिख देना है। उसके बाद स्टेक, टोटल स्टेक नीचे आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी थ्री पॉइंट सेवन है और ये जैसे ही मैं करूँगा तो ये ऐड हो जाएंगे उसमें। कंफर्म, उसके बाद आपने पासवर्ड लगाना है। लगाने के बाद यहाँ पर लोडिंग हो रही है।
लोडिंग होने के बाद यहाँ पर रिसीप्ट देखें सक्सेस हो चुकी है और ये ऑटोमेटिक रिसीप्ट मुझे VRC की तरफ से आ गई कि भाई आपकी जो आ, जो आपने ट्रांजैक्शन की है वो सक्सेस हो चुकी है। मैंने क्लोज़ कर दिया और यहाँ पर देखिए मेरा वॉलेट बिल्कुल खाली हो गया है और स्टेक में अगर मैं जाऊँ 27.7 हो चुके हैं, यानी कि जो मैंने चार VRC दोबारा लगाए हैं वो भी दोबारा यहाँ पर ऐड हो चुके हैं। अब उसके बाद मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, अगर आप किसी से VRC मंगवाना चाहते हैं तो आपने अपने Trust Wallet में नहीं मंगवाने, आपने सीधा VRC वाली एप्लीकेशन में ही मंगवाने हैं। मंगवाने के लिए आपने वॉलेट में चले जाना है और यहाँ पर VRC का जो रिसीविंग एड्रेस है ना वो आपने भेजना है। आपने सिंपल रिसीव के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ये जो कॉपी एड्रेस है ना ये आपने कॉपी किया और उस बंदे को भेज दिया जिससे आप मंगवाना चाहते हैं। और इसी तरह अगर आप किसी को सेंड करना चाहते हैं तो आपने सिंपल यहाँ पर बैलेंस आपको शो हो रहा होगा, जहाँ पर मेरा 0.04 शो हो रहा है, आपको एक या दो VRC शो हो रहे होंगे तो आपने सिंपल सेंड के ऊपर क्लिक कर देना है। उसका रिसीविंग एड्रेस आपको चाहिए होगा वो आपने यहाँ पर पेस्ट कर देना है और जितने आप VRC उसे भेजना चाहते हैं आपने उतनी अमाउंट लिख के सेंड कॉइन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सेंड कॉइन के ऊपर क्लिक करेंगे उसके वॉलेट में VRC जो है वो शो हो जाएगा, वो मज़ीद उसको स्टेक भी कर सकता है। तो दोस्तों ये थी सिंपल वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि VRC को आपने शिफ्ट कैसे करना है अपने Metamask या Trust Wallet से, और उसके बाद शिफ्ट करने के बाद आपने रिसीव कैसे करना है, स्टेक कैसे करना है, विड्रा कैसे लेना है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।